और चलिए आगे बढ़ेंगे। आज ऋषिकेश से पवित्र स्थल hemkund sahib के लिए श्रद्धालुओं का पहला जत्था रवाना होगा। दोपहर को रवाना होने वाले पहले जत्थे में करीब बीस बस होंगी। यात्रा को लेकर राज्य सरकार ने सारी तैयारियां पूरी कर ली। hemkund sahib के कपाट बीस मई को खुलने वाले हैं। पवित्र धाम hemkund sahib अलकनंदा नदी के किनारे है और गोविंद घाट से यात्रा की शुरुआत होती है। गोविंद घाट से घांघरिया तक तेरह किलोमीटर की सीधी चढ़ाई है। तो पहला जत्था आज रवाना होने वाला है। बीस मई को कपाट खोलेंगे और तैयारियां सरकार द्वारा पूरी कर ली गई हैं। बीस बसें होने वाली हैं। पहले जत्थे के लिए बीस बसें रवाना होंगी। hemkund sahib के लिए श्रद्धालुओं का पहला जत्था रवाना होने वाला है। ऋषिकेश से यह जत्था रवाना होगा और दोपहर को जो रवाना होने वाला है जत्था, उसमें आपको बता दें कि बीस बसें शामिल हैं। और साथ ही साथ यात्रा को लेकर राज्य सरकार ने तैयारियां पूरी कर ली हैं, दुरुस्त कर ली हैं। बीस मई को कपाट खुलने वाले हैं। पहला जत्था आज रवाना हो रहा है। बीस बसें इसमें मौजूद हैं और ऐसे में पवित्र धाम hemkund sahib अलकनंदा नदी के किनारे पर बना है। आपको बता दें गोविंद घाट से यात्रा की शुरुआत होती है। गोविंद घाट से घांगरिया तक तेरह किलोमीटर की सीधी चढ़ाई। और देखिए चार तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। hemkund sahib की जो तैयारियां थी वो जोरों पर थी और ऐसे में दुरुस्त करने की यहाँ पर कोशिश की गई। आपको बता दें कि बर्फबारी की वजह से यहाँ पर तैयारियों को दुरुस्त करने में खासा समय लग गया, क्योंकि बर्फ को बिल्कुल हटाना पड़ा। सेना के जवान यहाँ पर तैनात थे। बीस मई से hemkund sahib की यात्रा शुरू होने जा रही है, मगर hemkund sahib के आसपास अब भी बर्फ जमी हुई है। हालांकि यात्रा मार्ग से बर्फ साफ कर रास्ता तैयार कर दिया गया है। बुधवार को ऋषिकेश से पहला जत्था यानी कि आज पहला जत्था रवाना होने वाला है। राज्यपाल गुरमीत सिंह और मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी तीर्थ यात्रियों के पहले जत्थे को कल सुबह दस बजे hemkund sahib के लिए रवाना करेंगे। पहला जत्था बीस बस।
hemkund sahib गुरुद्वारे के आसपास अभी कई फीट बर्फ जमी हुई है। बर्फ इतनी ज्यादा है कि उसे मशीनों के जरिए साफ करना पड़ रहा है।
ਸਿੱਟ ਰਹੀ ਹੈ ਬਰਫ਼ ਨੂੰ, ਨੇੜੇ ਤੇੜੇ ਨਹੀਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸਪੇਸ ਖਾਲੀ ਕਰਤਾ। ਆ ਲਓ ਜੀ,
इस वीडियो को देखिए, ये गुरुद्वारे के पास का नजारा है। बर्फ इतनी ज्यादा है कि उसे हटाने के लिए मशीनें लगाई गई।
ਬਹੁਤ ਸਪੇਸ ਖਾਲੀ ਕਰਤਾ। ਆ ਲਓ ਜੀ,
अच्छी बात यह है कि गुरुद्वारा साहिब तक रास्ता खोल दिया गया है। बर्फ को काट कर आवाजाही लायक रास्ता तैयार कर दिया गया है। अब रास्ते को और चौड़ा किया जा रहा है ताकि तीर्थयात्री आराम से hemkund sahib तक पहुंच जाएं।
ਤੇ।
बीस मई को hemkund sahib के कपाट खुलने हैं। सत्रह मई को सुबह दस बजे ऋषिकेश से तीर्थयात्रियों का पहला जत्था रवाना होगा। पंच प्यारों की अगुवाई में राज्यपाल गुरमीत सिंह और मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी जत्थे को हरी झंडी दिखाएंगे। hemkund sahib पंद्रह हजार फीट की ऊंचाई पर स्थित है। यह सिख धर्म के लोगों का सबसे ऊंचा तीर्थ स्थल है। कहा जाता है कि सिखों के दसवें गुरु गोविंद सिंह ने यहाँ साधना की थी, इसलिए स्थान सिख धर्म के लोगों के लिए खासा अहमियत रखता है।
ਆ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਸਿੱਟ ਰਹੀ ਹੈ
ABP Ganga के लिए जोशीमठ से रणजीत सिंह रावत की रिपोर्ट।
ਸਪੇਸ ਖਾਲੀ ਕਰਤਾ। ਆ ਲਓ ਜੀ।
और चले hemkund sahib की तैयारियों को लेकर हमारे सहयोगी रवि केंतुरा देहरादून से हमारे साथ जुड़े, उनसे और बात करेंगे और जानकारी लेंगे। रवि, क्या कुछ तैयारियां देखने को मिल रही है? hemkund sahib की जो तैयारियां हैं उन्हें दुरुस्त कर लिया गया है? रवि, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? चलिए रवि से वापस जुड़ने की कोशिश करेंगे। hemkund sahib के लिए आज पहला जत्था रवाना होने वाला है। सी एम धामी तीर्थयात्रियों के पहले जत्थे को रवाना करने वाले हैं। बीस बसें इसमें मौजूद होने वाली हैं और आपको बता दें कि तैयारियां जोरों पर थी, दुरुस्त कर ली गई हैं। बर्फबारी की वजह से यहां पर बाधा पैदा हुई थी, जिसके चलते बर्फ को काट कर यहां पर रास्ता तैयार किया गया है। जिस तरीके से हमने देखा कि चारधाम यात्रा में बर्फबारी से जो व्यवस्थाएं थी वो दुरुस्त करने में खासा परेशानी आई थी, लेकिन ऐसे में hemkund sahib में जो तैयारियां की गई हैं उससे सबक लेकर यहाँ पर ये तैयारियां की गई। रवि से वापस जुड़ने की कोशिश करेंगे। रवि, क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं?
आ, बिल्कुल आ, हर्षा, जो hemkund sahib की तैयारियां और जो पहला रथा है वो आ, जो जत्था है वो आज जो है ऋषिकेश से रवाना हो रहा है। और ऐसे में क्योंकि hemkund sahib के कपाट बीस मई को खुलने हैं और वहाँ पर जो सबसे ज़्यादा दिक्कतें हैं वो इस वक्त बर्फबारी की बनी हुई हैं। और ऐसे में जो पहला जत्था जब भी रवाना होता है तो वहाँ पर जो है तमाम जो तैयारियाँ होती हैं वो की जाती हैं। और ऐसे में अगर आज बात की जाए तो ऋषिकेश से जो पहला जत्था है उसको रवाना कर, आ, किया जा रहा है। और वहाँ पर अगर हम बात करें तो पिछले एक महीने से जो सेना के जवान है वो बर्फबारी को हटाने का वहाँ पर काम कर रहे हैं, लेकिन लगातार जो बर्फबारी है उसने दुश्वारियां वहां पर जरूर बढ़ाई हैं। तो ऐसे में जिस तरीके से चारधाम यात्रा चल रही है और लगातार uttarakhand में मौसम का अलर्ट जो है लगातार जारी हो रहा है, तो hemkund sahib में इस तरीके से जो लगातार बर्फबारी है उस पर काफ़ी दिक्कतें ज़रूर हो सकती हैं। तो जो ज़्यादा बुजुर्ग लोग हैं उनको अभी फिलहाल शुरुआती दिन जब तक वहाँ पर इस तरीके की बर्फबारी है वहाँ पर जाने से मना किया गया है कि वो लोग यहाँ पर ना, इस तरीके की एडवाइजरी जारी की गई है। साथ ही साथ स्वास्थ्य विभाग की ओर से जो एम आर पी है, मेडिकल रिलीफ पोस्ट, वो वहाँ पर बनाई गई है ताकि पूरी तरीके से वहाँ पर उन तैयारियों को दुरुस्त किया जाए और किसी भी तरीके की दिक्कत होती है तो स्वास्थ्य की तरफ से हर एक संभव जो है वहां पर प्रयास किए जाएं। इसके अलावा जो महत्वपूर्ण है जहां पर जो पैदल मार्ग है जहां से घोड़े और खच्चरों के माध्यम से लोग hemkund sahib की यात्रा करते हैं, तो बर्फबारी बहुत ज़्यादा है, ऐसे में फिलहाल घोड़े खच्चर वहां से नहीं जा पाएंगे। तो कुल मिलाकर वहां पर अभी यात्रियों को पैदल ही वहां पर यात्रा करना होगा। तो ऐसे में जो बुजुर्ग लोग हैं, जो छोटे बच्चे हैं, वो अभी फिलहाल जो यात्रा में ना आए, इस तरीके की एडवाइजरी जारी की गई है। लेकिन समय बहुत कम बचा हुआ है और लगातार इस तरीके की तस्वीरें भी यहाँ से सामने आई हैं कि किस तरीके से बर्फ को हटाने का लगातार वहाँ पर काम चल रहा है। और जो सबसे बड़ी जो दिक्कत है वो वहाँ पर बर्फबारी नहीं बढ़ाई है, क्योंकि अभी भी वहाँ पर आठ फीट के करीब बर्फ जमी हुई है। और ऐसे में आज जो पहला जत्था यहाँ से रवाना हो रहा है उसके बाद किस तरीके की दिक्कतें परेशानियाँ वहाँ पर ना हो, चाहे स्वास्थ्य विभाग की ओर से हो या फिर स्थानीय प्रशासन की ओर से हो, लगातार वहाँ पर गए हैं और उनके द्वारा वहाँ पर तमाम मॉनिटरिंग की जा रही है।
बिल्कुल बिल्कुल रवि, तैयारियां पूरी हैं, पहला जत्था आज रवाना होने वाला है, बीस मई पर यहां पर कपाट खोलेंगे।
और खुद यहाँ पर जो है तमाम जो शासन प्रशासन की ओर से भी नजर बनाई।
अब देखना होगा कि बर्फबारी से कितनी चुनौतियां सामने आती है। बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।